प्रिय दर्शकों, MAMTA KITCHEN recipes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बहुत ही टेस्टी राजमा बनाएंगे, जो कि बनाने में बहुत ही आसान, खाने में बहुत ही टेस्टी, कम समय में, कम सामग्री में। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। ये जानने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। राजमा की सब्जी के लिए हमने राजमा को भिगो दिया था, बारह घंटा तक भिगोया था, बढ़िया तरीके से फूल चुका है, ये देखिए। अब इनको धुल कर बढ़िया से प्रेशर कुकर में डाल देते हैं। इनको तीन से चार सीटी तक पका लेते हैं। अब इसमें पानी डालेंगे। पानी हम दो इंच तक ऊपर रखेंगे ताकि बढ़िया से पके। ढक्कन लगा के गैस पे मीडियम फ्लेम पे रख देंगे। आइए और आगे की तैयारी कर लेते हैं। दो मीडियम साइज प्याज हमने बारीक काट लिया है, दो लाल तीखी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आठ दस कलियां लहसुन का छिलका उतार के ले लिए हैं, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, पाँच छः लौंग, थोड़ा तेज पत्ते ले लिए हैं, एक बड़ा चम्मच धनिया, छोटा चम्मच जीरा, काली गोल मिर्च आठ दस दाने नज़दीक से दिखाते हैं, ये देखिए जीरा, काली गोल मिर्च और धनिया, थोड़ा जवित्री ले लिए हैं, दालचीनी, एक बड़ा चम्मच गरी का बुरादा है, तीन मीडियम साइज टमाटर ले लिए हैं, एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच काश्मीरी मिर्च, ये तीखी नहीं होती, इससे सब्जी का कलर बढ़िया आता है। तो सबसे पहले लहसुन, अदरक, मिर्च, प्याज को ग्राइंड कर लेते हैं और ये मसाले भी पीस लेंगे और ये टमाटर मिक्सी जार में पीस लेते हैं, ग्राइंड कर लेते हैं। मसाला पीस के तैयार हो गया है। लहसुन, अदरक, मिर्च भी इस तरीके ग्राइंड कर लिए हैं, टमाटर भी कर लिए हैं, ये देखिए महीन बारीक। अब राजमा चेक कर लेते हैं। तीन सीटी तक हमने पकाया है मीडियम फ्लेम में। ये देखिए अच्छी तरीके पककर तैयार हो गया है। फोड़ कर दिखाते हैं, ये देखिए कितना बढ़िया पक के तैयार हुआ है। अब इनको छान कर दूसरे बर्तन में रख लेंगे। इसमें का पानी निकाल देंगे, हटा देंगे। गैस जला दिए, कढ़ाई भी रख चुके हैं। दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने देंगे। तेल काफ़ी गर्म हो चुका है। अब हम तेज पत्ते डालेंगे।
ग्राइंड किया हुआ अदरक, लहसुन, प्याज, मिर्च डाल देते हैं। इनको मीडियम फ्लेम में भून लेंगे। इनका कच्चापन ख़त्म हो जाने तक बढ़िया से भूनेंगे। बढ़िया तरीके से हमने भून लिया है, कच्चापन ख़त्म हो गया। अब मसाले डाल देते हैं। एक चम्मच काश्मीरी मिर्च डालेंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। मसालों को अच्छे तरीके भून लेना है। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है मसालों में से। दो से तीन मिनट तक भून चुके हैं। मसाला तेल छोड़ने लगा है, ये देखिए दिख रहा है। अब गरी का बुरादा डाल देंगे। इनको भी चलाएँगे, इस तरीके मिलाएँगे। गरी का बुरादा ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं जल जाता है, जलने का चांस रहता है। अब टमाटर डाल देंगे ग्राइंड किया हुआ। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इनको भी अच्छी तरीके मिलाएँगे। दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे मीडियम फ्लेम में, ताकि बढ़िया से टमाटर और मसाले पक जाएँ। दो मिनट हो चुके, ढक्कन हटा दिए। टमाटर बढ़िया तरीके से पक के तैयार हो गया है। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही, खड़े मसालों की बात ही अलग रहती है। अब इसमें राजमा डाल देते हैं। राजमे का हमने पानी निकाल दिया था, अगर आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, हम नहीं डाले हैं। अब इनको भी अच्छी तरीके मिला देते हैं। दो मिनट तक इसी तरीके हम चला चला कर बढ़िया से राजमा भी थोड़ा भून लिए हैं। अब थोड़ा पानी डाल देते हैं ग्रेवी के लिए, और सब्जी पक भी जाएगी बढ़िया तरीके से। मसाला, टमाटर सब कुछ पक के तैयार हो जाएगा। और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम में इनको पाँच मिनट तक और पका लेते हैं ढककर।
पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाएँगे। सब्जी पक के तैयार हो गई है। ये देखिए, आप इसे चावल, रोटी, पूरी, पराठा के साथ सर्व करिए, जिसके साथ आप पसंद करते हो उसके साथ खाइए। आज की रेसिपी कैसी लगी दोस्तों, कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए। कोई गलतियाँ हो माफ़ करिए। सब्जी रेडी हो गई है, अब गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। हमारी वीडियो अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। बहुत ही टेस्टी राजमा बन के तैयार हुआ है। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर घर पर बनाइए।